अगर आप भी कुकुर खांसी से परेशान हैं दोस्तों, तो आप एक बार ये नुस्खा ज़रूर आजमा कर देखना। कुकुर खांसी को कहीं कहीं पे काली खांसी भी बोला जाता है और कुकुर खांसी भी बोला जाता है। जो खांसी खांसते टाइम अजीब सी आवाज़ करती है और ये खांसी जो है ना इतनी जिद्दी होती है दोस्तों कि एक बार अगर किसी को आ जाती है ना तो आसानी से ये नहीं जाती है जल्दी। कई बार होता है कि दवाइयाँ खा खा के परेशान हो जाते हैं, लेकिन जब तक दवाइयाँ खाएंगे तब तक इसमें फ़ायदा होता है और जैसे ही दवाइयाँ बंद हो गई वैसे ही ये वापस शुरू हो जाती है। तो अगर आप भी इस तरह की खांसी से परेशान हैं, जैसे अभी सर्दियों का मौसम गया है, सर्दियों के मौसम में सर्दी खांसी जुकाम होना आम बात है, लेकिन जब सर्दियों के मौसम में खांसी जुकाम होता है ना तो कई बार क्या होता है, हमारी सर्दी जुकाम ठीक हो जाती है लेकिन खांसी रह जाती है दोस्तों। और वो जैसे जैसे पुरानी हो जाती है ना खांसी, काफ़ी टाइम तक रह जाती है, तो वो कुकुर खांसी का रूप ले लेती है। तो अगर आपको इस तरह की परेशानी हो रही है सर्दियों के मौसम से, तो आप जो है इस नुस्खे को आजमा सकते हो। बहुत ही ज़्यादा बढ़िया नुस्खा आपके साथ शेयर कर रही हूँ, घरेलू नुस्खा है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है किसी भी तरह का। पूरी तरह से ये जो है देसी नुस्खा है दोस्तों, और इसमें आपको एक भी पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। ये इसकी खास बात है। आपके आसपास में ही ये चीज़ें रहती हैं और उन्हें ही लाकर फ्री की चीज़ों को आप जो है इस्तेमाल करके अपनी जो कुकुर खांसी है, काली खांसी है, उससे जड़ से छुटकारा पा सकते हो। सिर्फ आपको ये नुस्खा एक सप्ताह यानी कि सात दिन तक आपको ये लेना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं, इसके लिए हमने जो सामग्री ली है, जो कुकुर खांसी का हम नुस्खा तैयार करेंगे ना, उसकी सामग्री यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ। आप देखकर समझ गए होंगे दोस्तों। तो यहाँ पे हमारे पास है ये पीपल के पेड़ के पत्ते। पीपल का पेड़ बहुत ही ज़्यादा औषधि होता है दोस्तों, बहुत सारी जो है नुस्खों के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, बहुत सारी समस्याओं को ये ठीक करता है। चाहे आप इसकी पत्तों की बात करें, चाहे आप इसके फल की बात करें, और चाहे आप इसकी जो छाल होती है ना उसकी बात करें, ये हर तरह से जो है फायदेमंद होता है। तो आपको जो है इस नुस्खे के लिए क्या करना है, आपको थोड़ी सी इसकी छाल लेकर आ जानी है, पीपल की छाल पुराने पेड़ पे अच्छे से आपको मिल जाएगी। तो इसकी ऊपर ऊपर से छाल निकालनी है, ज़्यादा डीपली इसको नहीं खोदना है दोस्तों पौधे को। तो ऊपर ऊपर से हल्के हाथों से आप इसकी छाल निकाल लें और साथ में आपको कुछ पत्ते लगेंगे। तो जैसे अभी पीपल पे नए पत्ते आ रहे हैं, अच्छे कच्चे कच्चे पत्ते जो हैं अभी मिल जाएंगे आपको। अगर बाई चांस कच्चे पत्ते नहीं है तो आप जो है पके हुए पत्ते भी ला सकते हो। आगे इसकी क्वांटिटी मैं आपको बताने वाली हूँ, आपको कितनी मात्रा में ये चीज़ें लेनी है। तो जो छाल रहेगी ना उसको तो आप क्या करें, अगर सूखी हुई छाल है तो भी आप लेकर आ जाएं, और छाल इसकी जो गीली है तो भी आप लेकर आ जाएँ। हालाँकि जब आप इसे लेकर आएँगे तो हल्की सी सीलन वाली रहती है, लेकिन ज़्यादा पुराना जो पेड़ होता है ना पीपल का तो उसके ऊपर आप देखेंगे अलग से जो है इसकी छाल फटी फटी हो जाती है तो आप ले आ सकते हैं। कैसी भी छाल आपको मिल जाए, हर तरह की छाल जो है फ़ायदेमंद है। आपको इतनी ले आनी है कि आप एक एक इंच छाल का सात दिन तक इस्तेमाल करें, इस अंदाजे से आप ले आना। और साथ में जैसे आपके आजू बाजू में पेड़ है तो आप रोज़ाना ताज़ा ले सकते हो इसकी पत्तियाँ। और अगर आपको दूर से लाना पड़ रहा है ना छाल और पत्ती तो आप एक साथ लाकर पत्तियों को कैरी बैग में डाल के और फ्रीज में रख लेना तो रोज़ाना आप इसका इस्तेमाल कर पाएँगे सप्ताह भर तक। एक बार में आपको पीपल की जो पत्ती है, कच्ची पत्तियाँ हैं तो चार पाँच पत्तियाँ ले लेना, क्योंकि छोटी छोटी होती हैं साइज़ में, और एक इंच आपको ले लेना है इसका छाल, इंच बाई इंच आपको इसकी छाल ले लेनी है। साफ़ सुथरे एक गिलास पानी के अंदर इनको डालकर दोस्तों, और इसको अच्छे से उबालना जब तक कि ये जो पानी है ये एक कप बच जाए, एक गिलास से एक कप बच जाए, इतना उबाल लेना इसे। अगर पीपल की जो पत्तियाँ हैं वो पकी हुई हैं तो सिर्फ़ आपको दो पत्तियाँ डाल लेनी है, जो हार्ड वाली पत्ती होती है वो दो डालनी है, सॉफ्ट वाली है तो आप चार पाँच डाल सकते हो, क्योंकि सॉफ्ट जो पत्ती होती है साइज़ में भी छोटी होती है और कच्ची भी होती है, तो आप ये चार पाँच डाल सकते हो। तो इस तरीके से आपको जो है ये नुस्खा बनाकर तैयार करना है। इतना उबालिए कि जितने भी छाल के फ़ायदे हैं, पीपल के पत्ते के फ़ायदे हैं, वो सारे पानी के अंदर आ जाए। जिनको भी खांसी की समस्या है ना, बिना दवाई के आपकी जड़ से ठीक हो जाएगी दोस्तों, अगर आपने ये नुस्खा अपना लिया तो। ये नुस्खा ऐसा है कि अभी जैसे गर्मियों का मौसम है, हम जैसे काढ़ा वाड़ा लेते हैं गर्म, तो वो हमें पेट में गर्म करता है, लेकिन ये किसी भी तरह से आपको नुकसान नहीं करता, हर तरह से फायदेमंद है ये आपके लिए। गर्मियों के मौसम का बेस्ट नुस्खा है दोस्तों। अगर किसी को सर्दी खांसी जुकाम हो रहे हैं गर्मियों के मौसम में तो सभी इसे अपना सकते हैं। और जिनको पुरानी खांसी है उनको ये कंटिन्यू सात दिन आजमाना है। दिन में दो बार भी इसे आप ले सकते हो। अगर किसी को ज़्यादा खांसी है तो एक बार तो आपको लेना ही है अगर खांसी की समस्या है तो। और अभी अगर आपको सर्दी जुकाम हो रही है तो आप एक दो बार बना कर लेंगे ना इसे दो दिन तक, तो ही आपको फ़ायदा हो जाएगा। लेकिन पुरानी खांसी है तो सप्ताह भर आप इसे दिन में एक से दो बार ज़रूर ले लेना। आपकी जो खांसी है चाहे कितनी ही पुरानी हो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। इसके साथ साथ जिनको पुरानी कुकुर खांसी है ना दोस्तों, उनको क्या करना है कि जो काली मिर्च होती है ना, काली मिर्च भी आपको दिन में क्या करना है, दो चार काली मिर्ची को आप तवे पे डालकर थोड़ा सा घी डालकर सेक लेना और एक एक काली मिर्ची के जितना लेकर आपको दिन में एक से दो बार चबा चबा कर खा लेना है, तो उससे भी आपको जल्दी फायदा होगा इस तरह के नुस्खे आप अपनाना। जब तक आप ये बनाकर ले रहे हैं, आपको कुछ दिन सप्ताह भर तक ठंडी चीज़ों का परहेज रखना है। एक तो आपको ठंडा, बहुत ज़्यादा ठंडा पानी नहीं पीना है, फ्रिज से निकाल कर मटके का या नॉर्मल आप पी सकते हो। आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक वगैरह, ठंडा वगैरह आपको नहीं पीना है। जब तक आप ये नुस्खा लेंगे सप्ताह भर परहेज कर लेना, एकदम ठीक हो जाएंगे आप। और उसके बाद में भी अगर किसी को लगता है ना थोड़ी बहुत कसर है तो कंटिन्यू आप एक दो दिन और कर लेना दोस्तों, तो बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाती है, चाहे कितनी ही पुरानी खांसी हो। पुराना नुस्खा है और हमने हमारी दादी नानी को हमेशा देखा है इस तरह के नुस्खे अपनाते हुए। जो पीपल के पत्ते होते हैं ना, इसमें भरपूर औषधीय गुण होते हैं दोस्तों। इसकी छाल में भी, पत्तों में भी, फल में भी। फल तो बहुत ही काम के अभी भरे हुए हैं, अगर किसी को लगे ना, इसके मैंने नुस्खे भी शेयर किए हैं और भी करूंगी आपके साथ आगे आगे नुस्खे। आप लाकर बनाकर रखकर और उसको आप साल भर में इस्तेमाल कर सकते हो। ये था हमारा आज का नुस्खा दोस्तों। अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, जिससे सभी को फ़ायदा मिले। वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। कमेंट करके बताना नुस्खा कैसा लगा। धन्यवाद।